ओम सिरी गनेश शायनम दोस्तो एश्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी से वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 मार्च मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आ आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिस से समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपकी आर्थिक इस् से संबंदित या फिर बहर के कंपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्थ होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामकाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक आज प्राप्थ होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गणमाने लोगों द्वारा आपको अवश्य ही आज प्रसंसा प्राप्थ होगी कामकाज के छित्र में भी आज कुछ व्रद्धी करण किया जा सकता हैं जो आपके लिए अवश्य ही अच्छ गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्रापर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ती प्राप्ती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिंदिकी पूरी तरह से जिएंगे जा दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से आपका अपने काम के प्रती पूर्ण रूप से समानपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जा दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी महनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा ज्यां दोस्तो इसलिए आज आप समय का सद्यों प्योग करें कोकि आज आपको अच्छा लाब प्राप्त हो सकता है जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है आप सासी तता पराकरमे व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जा दोस्तो साती साथ आपको अपने कार इस्थल को लेकर भी आज कुछ ऐस संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी महनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बदा हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साती सात गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरह की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पर सकता है मानसिक असांति के साथ साथ कार्रे व्यवसाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट तता परिस्थानियों से कार्रे योजनाओं में बादाएं उत्पन हो सकती है अथे सावदानी रखना आपके लिए अनिवार रहे दोस्तो साथ साथ आपका शक्की स्ववभाब आपके लिए आज कुछ परिस्थानियों उत्पन कर सकता है बच्चों पर ज्यादा अनुशाशन रखना उनके लिए परिस्थानियों खड़ी कर सकता है इसलिए अपने स्वभाब में आज आप थोड़ा लचीला पनलाएं पिता का सम्मान करें कुछ मतबेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो साथ साथ आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है दोस्तो आज अचानक यत्राओं के करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदो की एक लंबी स्रंखला के पनपने के करण आपको समंजस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं अजब की लव लाइफ केशी रहने वाली है दोस्तो अगर आपके दमपत्ते जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जा दोस्तो प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अति उत्तम रहेगा जा दोस्तो विवादों से आप दूर रहें किसी के कहने पर कोई कार्रें आप ना करें आपको अपने आप पर भरोसा रखना होगा अधे अपने आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्योंकि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपके गुप्त योजनाएं आपके काम में ज़्यादा फायदे देंगी जिया दोस्तो इस समय कहीं से आज आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तों बस आपको अपने निर्ण को ही मननेता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्चे ही फायदा होगा जो दोस्तों वैवसाइक छित्र में धन लाब की आज इस्तिती रहेगी कारों आज आज आपके लिए सबी आसानी से सफल होंगे कारोबार विश्टार की आज आप योजने बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथ साथ आपको पेसे के लेने देन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्चे ही लाबदाइक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पेसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से सम्बन दित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्चे ही प्राप्त हो सकती है जिस से इनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है ज्यां दोस्तो शारारिक्षे जादा मानसिक स्वास्त पर आज आपको अधिक जोर देने की जरुत है आपको अपने क्रोध पर आज नियंतन रखना होगा साथ साथ दोस्तो अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दें क्योंकि आज आपको पेट से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तो साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विश शुपाय क्या है दोस्तो आज आप श्णान आदिश निरुवतर होने के बाद पीपल के ग्यारा पत्ते ले इसके बाद इन ग्यारा पत्तो को आप साफ जल से दोले या फिर गंगा जल से धोये इसके बाद आप इन ग्यारे पत्तों पर चंदन या फिर कुमकुम से प्रभू सिरी राम का नाम लिखें इसके बाद आप इन ग्यारे पत्तों को भगवान बजनंग बली के मंदर में जाकर भगवान बजनंग बली जी को अर्पित कर दें और साथ ही साथ अपनी मनों काम नाय मांगें जा दोस्टो इतना करने मातर शेही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में प्रेशने चल रही हैं समस्त प्रेशने उकंत करेंगे और आपके जीवन में खुस्याएं खुस्या होंगी जा दोस्तो आप इस प्रिकार इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान बजरंग बली का अश्रवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद